Welcome student, जैसा कि हमने जो है पिछली बार अपना बायोलॉजी का एक chapter जो है class 10th का ख़त्म कर लिया था, जिसमें हमने जो है life process chapter के बारे में पढ़ा था। आज की क्लास में हम लोग जो है chapter, अ, class 10th का chapter 12 Electricity यानी कि फिजिक्स का पोर्शन जो है हम लोग स्टूडेंट आज की क्लास में जो है कवर करेंगे। इसमें हम लोग जो है आज की क्लास में इस chapter का बिल्कुल बेसिक introduction Electricity का जो है स्टार्ट करेंगे। तो चलिए ठीक है आगे बढ़ते हैं। ठीक है, जितनी भी वीडियो जितनी भी क्लासेस अभी तक हुई है स्टूडेंट उसका लिंक जो है मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहां से उसको चेक कर सकते हैं। तो चलिए स्टूडेंट देखिए Electricity में सबसे पहले हम लोग जो है थोड़ा सा इसका introduction देख सकते हैं। ठीक है, Electricity आपको पता है बहुत इंपॉर्टेंट सोर्स है हमारी लाइफ में। मॉडर्न लाइफ में बिना Electricity कोई भी काम हो पाना पॉसिबल नहीं है। ठीक है, और ये कंट्रोलेबल और कन्वीनियंट फॉर्म ऑफ एनर्जी है जिससे बहुत सारे हम अपने जो है day to day life work कर सकते हैं। जैसे बिजली का यूज़ करके हम, अ, लाइटनिंग कर सकते हैं, हीटिंग कर सकते हैं, रनिंग मशीन्स कर सकते हैं। मतलब ये समझ लीजिए कि डे टू डे लाइफ में अगर आज के टाइम Electricity नहीं है तो कोई भी काम जो है वो हो नहीं सकता है स्टूडेंट्स, है ना। तो Electricity प्रोड्यूस करने के लिए क्या होता है, हमारे पास पावर प्लांट्स होते हैं जिसमें जो है Electricity बनाई जाती है। अब ये पावर प्लांट कुछ तो कोयले की हेल्प से चलते हैं, कुछ पावर प्लांट जो है, अ, डीजल बेस्ड होते हैं, या कुछ पावर प्लांट जो है न्यूक्लियर एनर्जी के ऊपर बेस्ड होते हैं। तो उस तरह से जो है Electricity बनाई जाती है, फिर उसको जो है ठीक है वायर्स के थ्रू एसी फॉर्म में, अल्टरनेटिंग करंट के फॉर्म में भेजा जाता है। ये हम लोग जो है इस chapter में जब आगे पढ़ेंगे, ठीक है, ट्रांसमिशन ऑफ Electricity, तो वहाँ पे हम लोग जो है डिस्कस करेंगे। ठीक है स्टूडेंट्स, तो चलिए अच्छा इस chapter में हमें क्या करना है, ठीक है, हम ये पता करेंगे कैसे Electricity जो है वर्क करती है, कैसे प-, कोई भी बल्ब जो है ग्लो करता है, जब बल्ब ग्लो करता है तो एनर्जी का क्या होता है। ठीक है, इस तरह से हम बहुत सारे पॉइंट जो है वो कवर करेंगे। तो चलिए Electricity chapter स्टार्ट करने से पहले एक मेरा बेसिक सा क्वेश्चन आप लोगों से, ठीक है, कि कंडक्टर क्या होता है और Electricity जो है वो सिर्फ कंडक्टर के थ्रू ही क्यों पास होती है, क्यों Electricity जो है किसी भी इंसुलेटर में क्यों नहीं पास होती है, यानी कि कंडक्टर के अंदर ही पास हो सकती है Electricity. तो इसका आंसर जो है मैं आपको बता देता हूँ, वैसे आप जो है थिंक भी कर सकते हैं कि हमेशा Electricity जो है वो कंडक्टर के अंदर ही क्यों पास होती है, इंसुलेटर में क्यों नहीं पास होती है। तो देखिए कंडक्टर क्या होते हैं, a substance which carry electricity through it is called conductor. तो वो सब्सटेंस जो अपने में Electricity पास कर सकते हैं उसको हम लोग बोलते हैं कंडक्टर स्टूडेंट। जैसे silver, gold, copper, iron, other materials क्या हमारे कंडक्टर है जो Electricity कंडक्ट करे। देखिए यहाँ पे मैंने एक डायग्राम के थ्रू आपको समझाया है। मान लीजिए कोई भी कंडक्टर होगा स्टूडेंट्स, तो कंडक्टर में क्या होगा, फ्री इलेक्ट्रॉन्स होंगे। अब ये फ्री इलेक्ट्रॉन क्या है स्टूडेंट्स, डिफरेंट डिफरेंट डायरेक्शन में जो है मूव करेंगे। देखिए यहाँ पे इनकी डायरेक्शन भी शो की हुई है, डिफरेंट डिफरेंट डायरेक्शन में ये मूव कर रहे हैं। फ्री इलेक्ट्रॉन जो है डिफरेंट डिफरेंट डायरेक्शन में मूव कर रहे हैं। देखिए कुछ इस तरफ मूव कर रहे हैं, कुछ इस तरफ मूव कर रहे हैं, ठीक है, कुछ इस तरह से मूव कर रहे हैं। तो अलग-अलग डायरेक्शन में जो है ये फ्री इलेक्ट्रॉन्स मूव कर रहे हैं। तो किसी भी कंडक्टर में Electricity पास होने के लिए क्या है, फ्री इलेक्ट्रॉन का होना जरूरी है। अगर उसमें फ्री इलेक्ट्रॉन नहीं होंगे तो वो Electricity नहीं कंडक्ट करेगा। हालांकि वो एटम्स का बना हुआ है, बट स्टिल हम लोग आगे पढ़ाएंगे इसमें कि फ्री इलेक्ट्रॉन की मूवमेंट हमेशा उसमें होगी। बट जैसे ही इसको किसी स्टूडेंट किसी बैटरी सोर्स के थ्रू जोड़ा जाता है, मान लीजिए वी बैटरी सोर्स है कोई भी एक, ठीक है, इसके थ्रू हमने जोड़ा तो करंट का फ्लो होगा इसमें। जब करंट इसमें फ्लो करेगा स्टूडेंट्स तो देखिए ये जो फ्री इलेक्ट्रॉन है, इलेक्ट्रॉन पे नेगेटिव Charge है, तो इलेक्ट्रॉन जो है वो पॉजिटिव प्लेट की तरफ जो है अट्रैक्ट हो जाएंगे। देखिए इस तरह से आपका इलेक्ट्रॉन मूव करेगा, ठीक है। और करंट की डायरेक्शन कहाँ से कहाँ होगी स्टूडेंट्स, ये आपकी जो है करंट की डायरेक्शन होगी। इस तरफ से मूव करना शुरू करेगा, फिर इधर से मूव करेगा, सॉरी, ठीक है, फिर इधर से मूव करेगा। देखिए पहले करंट इधर जाएगा, फिर करंट जो है आपका इधर जाएगा, ठीक है, फिर करंट इस तरफ जाएगा, फाइनली आपका करंट जो है इस डायरेक्शन में वापस आ जाएगा। बट आपका जो फ्री इलेक्ट्रॉन की मूवमेंट है वो क्या है, करंट के अपोजिट डायरेक्शन में होगी, ठीक है। तो ये बेसिक कंसेप्ट है इस chapter को जानने के लिए। तो देखिए मैंने वही समझाया यहाँ पे, एक conductor consist of free electrons, the motion of free electron is similar to motion of gas molecules. कैसी उसकी मोशन होती है, जिस तरह से उसकी मोशन जो है गैस के अंदर जो है रैंडम डायरेक्शन में मॉलिक्यूल्स मूव करते हैं, इसी तरीके से किसी भी कंडक्टर में फ्री इलेक्ट्रॉन मूव करते हैं, है ना। अच्छा, they move in random direction when no source is join through them, but as soon as a battery is join across the end of a conductor then these free electron drift in a particular direction, means they move in a particular direction due to which, uh, due to electric field of the source, यानी कि सोर्स की इलेक्ट्रिक फील्ड की वजह से ऐसा होगा स्टूडेंट्स, ठीक है। चलिए, ठीक है, ये देखिए एक डायग्राम और मैंने बनाया इसमें, ये देखिए ये बैटरी ज्वाइन की है, plus terminal negative terminal, current किधर फ्लो करेगा स्टूडेंट्स, इस डायरेक्शन में करंट फ्लो करेगा, ठीक है, इस डायरेक्शन में करंट फ्लो करेगा। ये देखिए ये conventional flow of current show किया हुआ है यहाँ पे, अ, फ्लो ऑफ करंट शो किया हुआ है। इसमें देखिए इलेक्ट्रॉन का फ्लो जो है इसके अपोजिट डायरेक्शन में है, flow of electron is opposite direction, ये कोई भी कंडक्टर आपको शो किया हुआ है। तो देखिए इस लाइन को बहुत इंपॉर्टेंट है, कई बार एग्जाम में पूछता है। तो ये देखिए flow of charges inside a wire. Inside a solid the atoms are packed together very closely to each other, but electron are able to travel freely in any direction. देखिए किसी भी सॉलिड के अंदर जो है एटम तो पैक होते हैं बहुत क्लोजली, लेकिन इलेक्ट्रॉन जो होते हैं वो हमेशा फ्री होते हैं किसी भी डायरेक्शन मूव करने के लिए। But as soon as battery हम लोग ज्वाइन करेंगे वो किसी पर्टिकुलर डायरेक्शन मूव करेंगे जो कि अपोजिट होगी flow of electron inside the conductor. Important line है, ठीक है। तो आपका जो इलेक्ट्रो सॉरी जो आपके इलेक्ट्रॉन मूव होंगे वो करंट की डायरेक्शन के अपोजिट डायरेक्शन में मूव करेगा। ये सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ठीक है। तो इनसाइड ए सॉलिड एटम होंगे बट फ्री इलेक्ट्रॉन मूव करेगा। जब बैटरी उसमें ज्वाइन करेंगे तो वो किसी पर्टिकुलर डायरेक्शन मूव करेगा, जो डायरेक्शन अपोजिट होगी फ्लो ऑफ इलेक्ट्रॉन के, ठीक है। अब देखिए हम लोग पढ़ रहे हैं क्या, चार्जेस। तो चार्जेस में हम लोगों ने पढ़ा है इलेक्ट्रिक Charge पढ़ लेते हैं हम लोग, ठीक है। तो फंडामेंटल इंटाइटी बोलते हैं हम लोग इलेक्ट्रिक चार्जेस को, है ना। मतलब सबसे बेसिक इंटाइटी जो है करंट के फ्लो करने के लिए क्या है, Charge ही होगी। तो क्या होता है charge? A charge is a physical entity which is defined excess और डिफिशियंसी ऑफ इलेक्ट्रॉन। हमने पढ़ा हुआ है ऑलरेडी नाइन्थ क्लास में, Charge या तो पॉजिटिव होगा या नेगेटिव होगा। तो Charge क्या होता है, एक फिजिकल एंटाइटी होता है, इधर उसमें एक्सेस ऑफ इलेक्ट्रॉन होता है और डिफिशियंसी ऑफ इलेक्ट्रॉन किसी ऑब्जेक्ट किसी बॉडी के ऊपर जब आता है तो हमेशा एक Charge जो है डेवलप होता है। जैसे देखिएगा a body is said to be, हमने ऑलरेडी पढ़ा हुआ है नाइन्थ क्लास में, a body is said to be negatively charge if it gains the electron. अगर उस पर एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन आ गया, ठीक है, तो उस पर Charge कैसा हो जाएगा, नेगेटिव Charge हो जाएगा, क्योंकि जब इलेक्ट्रॉन का नंबर ज़्यादा हो जाएगा तो वहाँ पे जो है नेगेटिव Charge हो जाएगा जब वो गेन करेगा इलेक्ट्रॉन को, ठीक है। इसमें एग्जांपल ले लीजिए, एक एबोनाइट रोड जो है हमने वो ली है, ठीक है, रोब नहीं स्टूडेंट, रोड कीजिएगा इसको, एन एबोनाइट रोब, ठीक है, रब विद, ठीक है, ebonite rub with rubber, sorry, an ebonite rod with fur acquire negative charge. तो जब हम उसको रब करेंगे, ठीक है, तो वो क्या करेगी, नेगेटिव Charge एक्वायर करेगी। यहाँ पे थोड़ा लाइन ठीक कर लीजिएगा, ebonite rod rubbed, B U R U double B D, rubbed with fur acquire negative charge. जब एक एबोनाइट रोड को रबड़ से, सॉरी फर से जब हम लोग जो है, ठीक है, रब करेंगे तो वो कैसा Charge एक्वायर करेगी, नेगेटिव Charge एक्वायर करेगी, ठीक है, ठीक है। यहाँ पे ये करेक्शन कर लीजिए, यहाँ पे रोड कर लीजिएगा, ठीक है, और यहाँ पे ई डी लगा लीजिएगा बस, ठीक है। चलिए, a body said to be positively charge if it loses electron. Negative कब होगी, जब वो इलेक्ट्रॉन को, सॉरी पॉजिटिव कब होगी, जब वो इलेक्ट्रॉन को लूज करेगी। तो उसका एग्जांपल है glass rod rubbed with silk cloth, है ना, एक ग्लास रोड को सिल्क क्लॉथ से रब कर दीजिए तो ये क्या करेगी, आपका पॉजिटिव Charge एक्वायर करेगी स्टूडेंट्स। तो इस तरह से आपका जो है Charge बनेगा। ये देखिए नेचर ऑफ Charge को मैंने यहाँ पे समझाने की कोशिश करी आपको कि किस तरह से आपका जो है Charge किसी भी ऑब्जेक्ट के ऊपर डेवलप होता है। तो उसके लिए आपको फिर ये सीरीज याद करनी पड़ेगी। जैसे एक मटेरियल हो गया फर, एक माइका, एक glass, silk, cotton, amber, resin, ebonic, rubber. ये सब क्या है, इंक्रीजिंग वर्क फंक्शन, यानी कि इनकी वर्क फंक्शन की इफिशियंसी का अकॉर्डिंग जो है बढ़ते हुए क्रम में लिखे हुए हैं स्टूडेंट। यानी कि सबसे ज़्यादा वर्क फंक्शन किसका होगा, रबड़ का, सबसे कम किसका होगा, फर का होगा। इस तरीके से ये अरेंजमेंट आपका बनाया हुआ है। तो याद रखना है आपको इसमें, इस सीरीज में जो, ठीक है, जो भी आपका मटेरियल आगे रहेगा उस पर नेगेटिव Charge आएगा, जो भी मटेरियल आपका लैग बिहाइंड करेगा, पीछे की तरफ रहेगा, वो नेगेटिव Charge होगा। जैसे मैंने अभी इस एग्जांपल के थ्रू आपको बताया, यहाँ पे सबसे पहला एग्जांपल मैंने लिया एबोनाइट रोड और फर को जो है मैंने, ठीक है, वहाँ पे जो है रब किया तो देखिए एबोनाइट रोड कहाँ पे है, ये रहा, ठीक है, एबोनिक, ठीक है। और आपका जो है, अ, दूसरा मटेरियल क्या है, फर है, फर कहाँ पे आपका, ये रहा, ठीक है, फर मटेरियल ये रहा। तो देखिएगा यहाँ पे अहेड कौन है, ठीक है, यहाँ पे आपका जो है अहेड है इबोनिक, तो इबोनिक पे क्या चार्ज आएगा, नेगेटिव चार्ज आएगा, ठीक है। तो इस तरह से आप जो है चार्ज को चेक कर सकते हैं। इसी तरीके से देखिए ग्लास रोड, ग्लास रोड कहाँ पे स्टूडेंट्स, ये देखिए ग्लास रोड है, ठीक है। दूसरा हमने किससे रब किया इसको, सिल्क से रब किया है, तो सिल्क जो है वो कहाँ पे आ रहा है, आगे की तरफ आ रहा है, तो सिल्क क्या करेगा, एक्वायर करेगा पॉजिटिव चार्ज, ग्लास क्या करेगा, नेगेटिव चार्ज एक्वायर करेगा। यानी कि इस टेबल के थ्रू, ठीक है, आप नेचर ऑफ चार्ज को जो है एस्टिमेट कर सकते हो। बस इतना ध्यान रखना है, जो भी आपका एलिमेंट आगे की तरफ आएगा वो नेगेटिव चार्ज होगा, जो भी पीछे की तरफ आएगा वो पॉजिटिव चार्ज होगा, ठीक है। साइमल्टेनियसली पॉजिटिव और नेगेटिव चार्जेस जो है उसमें एक्वायर होंगे स्टूडेंट्स। चलिएगा आगे बढ़ते हैं, ठीक है। हालांकि ये टॉपिक आपका इतना एनसीईआरटी में गिवन नहीं है, बट मैंने थोड़ा एक्सप्लेनेशन के लिए आपको बताया। आगे देखिए S I unit of charge important है, क्या होती है, कूलम, ठीक है, वन कूलम, ठीक है, या coulomb is the SI unit of charge. अच्छा, एक इलेक्ट्रॉन पे कितना चार्ज होता है, minus one point six ten to power minus nineteen coulomb. एक प्रोटॉन पे चार्ज वन पॉइंट सिक्स प्लस में इंटू में ten to power minus nineteen coulomb, यानी कि प्रोटॉन और इलेक्ट्रॉन पे सेम चार्जेस होते हैं, बस उसमें जो है मैग्नीट्यूड ऑफ चार्ज की जो वैल्यू होती है नेगेटिव और पॉजिटिव, सिर्फ वो ही अलग हो जाएगी, यानी कि इलेक्ट्रॉन में माइनस और प्रोटॉन में प्लस होगा चार्ज, ठीक है। चलेगा आगे हम लोग पढ़ते हैं अपना, ठीक है, next topic quantization of charge, काफी इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में पूछा जाता है स्टूडेंट्स। तो क्वांटाइजेशन ऑफ चार्ज क्या है देखिएगा, ठीक है, the total charge acquire by body is integral multiple या is multiple of magnitude of charge on single electron, है ना। किसी सिंगल इलेक्ट्रॉन पे जो चार्ज डेवलप होगा वो हमेशा इंटीग्रल मल्टीपल होगा नंबर का, ठीक है। इसी प्रिंसिपल को बोलते हैं हम लोग क्वांटाइजेशन ऑफ चार्ज, ठीक है। दोबारा बताता हूँ एक बार, जब भी किसी, ठीक है, जो भी कोई ऑब्जेक्ट अगर उस पर कोई भी चार्ज डेवलप होगा स्टूडेंट, तो ये जो चार्ज डेवलप होगा ये चार्ज हमेशा जो है नंबर के फॉर्म में डेवलप होगा, ठीक है। Total charge acquire by body is integral multiple of magnitude on charge, ठीक है, सिंगल इलेक्ट्रॉन। यानी कि जब भी आपका मान लीजिए कहीं कोई ऑब्जेक्ट है उस पर चार्ज डेवलप हुआ, जैसा अभी हमने ऊपर एक्सपेरिमेंट पढ़े, ठीक है, ग्लास रोड को हमने जो है सिल्क से, ठीक है, रब किया, तो सिल्क क्या करेगी, पॉजिटिव चार्ज एक्वायर करेगी। तो ये जो चार्ज एक्वायर करेगी वो एक चार्ज, दो चार्ज, तीन चार्ज, चार, पाँच, छः, मतलब नंबर के फॉर्म में जो है चार्ज डेवलप होंगे। कभी भी चार्ज जो है फ्रैक्शन फॉर्म में नहीं होता है, है ना। तो चार्ज ऑन ऑब्जेक्ट या body is never in terms of fraction, यानी कि ई बाई टू यानी कि हाफ चार्ज नहीं हो सकता, two by three, two E by three यानी कि two by three of electron नहीं हो सकता, ठीक है। तो इसको हम लोग बोलते हैं क्वांटाइजेशन ऑफ चार्ज। इसको मैथमेटिकली लिख सकते हो तुम, Q is equal to Q is equal to N into में ई, एन मतलब number of electron multiply by, ठीक है, एन।
ठीक है। तो ये देखिए मैंने लिखा हुआ है यहाँ पे क्यू बराबर N into one point six ten to power minus nineteen coulomb, ठीक है। अब एग्जाम में पूछा जाता है वन कूलम को कैसे डिफाइन करोगे, तो one coulomb charge is nearly equal to total charge of six point two five into में ten to power eighteen electron. अगर मैं कहूँ एक कूलम चार्ज क्या है, तो एक कूलम चार्ज जो नियरली होता है आपका total charge six point two five into में ten to power eighteen electron पे जो चार्ज डेवलप होगा that is equal to one coulomb of charge, ठीक है। यानी कि सिक्स ट्वेंटी फाइव इंटू में ten to power sixteen electron पे जो चार्ज डेवलप होगा उसी को मैं कहूँगा एक कूलम चार्ज जो है वो डेवलप हो गया है। आप इसकी वैल्यू फाइंड कर सकते हैं, इस फॉर्मूला में इसको पुट कर दीजिएगा। जैसे मुझे एन की वैल्यू फाइंड करनी है तो मैं क्या करूँगा, क्यू अपॉन ई डिवाइड कर दूंगा, यानी कि नंबर फाइंड करने के लिए मैं, ठीक है, चार्ज को इलेक्ट्रॉन की वैल्यू से डिवाइड कर दूंगा, ठीक है। देखिएगा मैंने कैसे किया हुआ यहाँ पे, ठीक है, मैथमेटिकली मैंने बताया इसको। तो क्यू मान लीजिए एक कूलम चार्ज है, डिवाइड किया one point six ten to power minus nineteen coulomb, coulomb से कूलम कैंसिल हो जाएगा, इसको आप सोल्व करेंगे, ठीक है, मिक्स फ्रैक्शन को ऊपर लेके जाएंगे इसको, ठीक है, और सोल्व करेंगे तो आएगा सिक्स ट्वेंटी फाइव इंटू में ten to power sixteen electron student. तो ये याद रखना है, वन कूलम चार्ज होता है, ठीक है, वो total charge of six twenty five into में ten to power sixteen electron के इक्वल होता है, या सिक्स पॉइंट टू फाइव इंटू में ten to power eighteen electron होता है, ठीक है। ये स्टैंडर्ड फॉर्म है, ये ठीक है आपका एक्चुअल नंबर का फॉर्म है। तो इस तरह से आपका जो है वन कूलम चार्ज डिफाइन किया जाता है स्टूडेंट। इसी तरीके से हमको पढ़ना है प्रॉपर्टी ऑफ इलेक्ट्रिक चार्ज। देखिए चैप्टर में मैं बिल्कुल बेसिक बता रहा हूँ, कोई भी चीज़, ठीक है, इरिलेवेंट नहीं है, एग्जाम में इस टाइप से क्वेश्चन पूछा जाता है, ठीक है, इसलिए मैं चीज़ें बता रहा हूँ। अदरवाइज मैं भी स्टार्टिंग में स्टार्ट कर सकता था what is current, what is charge, basic start करके डायरेक्ट भी उसको जो है बताया जा सकता था, बट बेस जब तक अच्छा नहीं होगा, ठीक है, आप फिर जो है मार्क्स वहाँ पे नहीं ले पाएंगे स्टूडेंट। चलिए, तो हम लोग पढ़ रहे थे प्रॉपर्टी ऑफ इलेक्ट्रिक चार्ज। तो प्रॉपर्टी ऑफ इलेक्ट्रिक चार्ज जो है हमने थोड़ा पढ़ा हुआ है इसको। लाइक चार्ज हमेशा रिपेल करेंगे स्टूडेंट्स, अनलाइक चार्ज हमेशा अट्रैक्ट करेगा। इलेक्ट्रिक चार्ज जो है स्केलर क्वांटिटी है, ठीक है, तो हम उसको जो है डायरेक्टली ऐड कर सकते हैं। वेक्टर स्केलर याद होगा, ठीक है, वेक्टर के अंदर जो है मैग्नीट्यूड डायरेक्शन दोनों होता है, स्केलर में ओनली मैग्नीट्यूड होता है। तो electric charges are scalar quantity, so they are additive in nature, उसको डायरेक्टली आप ऐड कर सकते हो। अच्छा, कुछ स्टूडेंट की जो है क्वेरीज आ रही थी कि सर मैथ की क्लासेस कराइए, ठीक है, जूम ऐप वगैरह पे भी कराइए, ठीक है। तो मैंने उनको समझाया कि बेटा जो है, ठीक है, हमारे दूसरे सर जो हैं सत्यम अकेडमी वाले विजेंद्र सर, वो मैथ की क्लासेस जो है करा रहे हैं, ठीक है, और वो यूट्यूब पे ही लाइव क्लासेस करा रहे हैं। तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जो है उसका लिंक मैं आपको हर बार प्रोवाइड कर रहा हूँ, बट फिर भी आप मुझे कह रहे हो कि सर जूम पे कराइए। देखिए, एक क्लास का नोट्स बनाने में काफ़ी टाइम लग रहा है बेटा, अगर टाइम नहीं लगता तो हम लोग शायद उसको मैनेज भी कर लेते, ठीक है, बट जब वहाँ पे करा ही रहे हैं सर तो क्या दिक्कत है, बाद में उसको स्टार्ट करा दें क्लासेस को, तो आप वहाँ से जो है उसको पढ़ लीजिए। और कोई भी वीडियो जो है आपको आधी नहीं देखनी है, कंप्लीट वीडियो देखनी है, ठीक है, इनकम्प्लीट इन्फॉर्मेशन कभी भी नहीं एक्वायर करनी है। और हो सके तो स्टार्टिंग से देखिएगा, ये नहीं कि चैप्टर के बीच में से आप वीडियो उठा के देख रहे हो तो समझ में नहीं आएगा, बिल्कुल स्टार्टिंग से देखना शुरू कीजिए। बाकी कोई भी दिक्कत आती है तो कमेंट कर दीजिएगा, वो कोई इशू नहीं है, ठीक है। चलिए, तो मैं आपको पढ़ा रहा था स्टूडेंट, Charge जो है स्केलर क्वांटिटी है, उसको हम ऐड कर सकते हैं। इसी तरीके से इलेक्ट्रिक Charge कंजर्व होते हैं, मतलब ना हम उसको डिस्ट्रॉय कर सकते हैं ना ही उसको बना सकते हैं, मतलब they can neither be created nor be destroyed. Electric charge quantize होता है, अभी पढ़ा है Q is equal to N E, और one charge exert force on other charge, एक Charge दूसरे Charge पे फोर्स एग्जर्ट करेगा स्टूडेंट्स। तो इस तरह से हमने जो है अपना Charge का टॉपिक जो है वो कंप्लीट कर लिया। अब हम लोग अपने मेन टॉपिक्स में आ जाते हैं, जिसमें हम पढ़ेंगे Electric Current स्टूडेंट, है ना। तो Electric Current क्या है देखिए, ठीक है, मैंने बताया किसी भी कंडक्टर के अंदर क्या होता है, फ्री इलेक्ट्रॉन्स होते हैं। अभी बताया कंडक्टर में क्या होता है, फ्री इलेक्ट्रॉन्स होते हैं। ये फ्री इलेक्ट्रॉन जो है एक पर्टिकुलर डायरेक्शन मूव करना शुरू करते हैं जब कोई भी बैटरी उसमें ज्वाइन की जाती है। तो फ्री इलेक्ट्रॉन की मूवमेंट को ही हम लोग क्या कहते हैं, Electric Current. कब कहेंगे, जब वो पर यूनिट टाइम किसी क्रॉस सेक्शन एरिया में फ्लो करे। तो सिंपली समझ लीजिए, when electric charge flow through a conductor then there is electric current in the conductor. जब भी किसी इलेक्ट्रिक कंडक्टर में, ठीक है, जो है इलेक्ट्रिक, सॉरी Charge फ्लो करेगा पर यूनिट टाइम में, तो हम क्या कहेंगे कि वहाँ पे जो है Electricity फ्लो कर रही है। तो यहाँ पे डेफिनेशन लिखिए, electric current is defined as rate of flow of electric charge through any cross section of the conductor. किसी भी कंडक्टर के क्रॉस सेक्शन से, ठीक है, जब Electric Current फ्लो करेगा तो उसका रेट ऑफ फ्लो जो होगा उसी को हम लोग कहेंगे Electric Current. तो electric current is the rate of flow of electric charge through any, ठीक है, क्रॉस सेक्शन ऑफ कंडक्टर, पूरे उसके क्रॉस सेक्शन में। तो इसका फॉर्मूला बना लीजिए, electric current is equal to charge upon time, ठीक है, Charge डिवाइड बाय टाइम, यह साइन डिवाइड का है, ठीक है। इसका फॉर्मूला बनाइए, Charge की जगह मान लीजिए स्मॉल क्यू लिख रहा हूँ मैं, कई बुक्स में कैपिटल क्यू भी लिखा हुआ है, वो भी आप यूज़ कर सकते हो। टाइम के लिए स्मॉल टी, अभी पढ़ा है Q is equal to N E, तो एन ई बाई टी भी आप इसको रख सकते हो स्टूडेंट। तो ये आपका हो गया, ठीक है, Electric Current का फॉर्मूला और मैथमेटिकल फॉर्मूला। चलिए अब हम लोग जो है इसके S I unit फाइंड कर लेते हैं। तो देखिए S I unit जो Electric Current की है वो क्या है, आपका एम्पियर है, ठीक है। Name in the honour of French scientist Henri Marie Ampere के नाम पे रखा गया है। Electric Current हमेशा याद रखना स्केलर क्वांटिटी होती है, बट याद रखना एक पर्टिकुलर डायरेक्शन में मूव करती है। कई स्टूडेंट बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन में रहते हैं कि सर Electric Current तो वेक्टर होना चाहिए क्योंकि उसकी तो डायरेक्शन हमेशा सेम है, बट वो क्या है, पर्टिकुलर डायरेक्शन की वजह से हम उसको जो है ओनली स्केलर क्वांटिटी कहेंगे, ठीक है। चलिए यहाँ पे एक डायग्राम दिखाया हुआ है आपको, ठीक है। अब आ, अच्छा, इसका एक बार S I unit फाइंड करने का तरीका भी देख लीजिए, ठीक है। ऐसे फाइंड करेंगे हम लोग, ठीक है। हमें पता है वन एम्पियर, वन एम्पियर क्या है, इसका S I unit है, तो Charge के लिए वन कूलम अपॉन वन सेकेंड, तो one coulomb by one second one ampere, तो one ampere is equal to one coulomb per second. तो this is the SI unit of current. ठीक है, चलिए, तो कई बार एग्जाम में पूछता है डिफाइन 1 एम्पियर, तो when 1 coulomb of charge flow through a conductor in 1 second, एक कूलम का चार्ज जब एक सेकंड तक किसी भी कंडक्टर में फ्लो करता है तो हम उसको कहेंगे कि वहाँ पे 1 एम्पियर करंट जो है फ्लो हुआ है स्टूडेंट्स। तो इस तरह से उसको मैथमेटिकली लिख दीजिएगा। फिजिक्स में मैथमेटिकली लिखना ज़्यादा इजी है, एक्सप्रेशन करना आपको पूरा आना चाहिए। तो ये यहाँ पे मैंने डेफिनेशन लिख दी। करंट को मेजर करने के लिए हम लोग एमीटर का यूज़ करते हैं। एक एमीटर में हमेशा स्टूडेंट लो रेजिस्टेंस होना चाहिए, इंपॉर्टेंट पॉइंट है, और हमेशा सीरीज के अंदर जो है इसको जोड़ा जाना चाहिए, क्योंकि जब ज़्यादा से ज़्यादा करंट फ्लो करेगा तो वो जो है एमीटर रीडिंग आपको अच्छी दे पाएगा। रेजिस्टेंस उसका कम से कम होना चाहिए। आगे के लेक्चर्स में रेजिस्टेंस जब कवर करूंगा तब वहाँ पे भी बताऊंगा। ये देखिए आपको एक डायग्राम यहाँ पे दिखाया हुआ है एमीटर का। ठीक है, ये 0 रीडिंग, 100 रीडिंग, 20, 30 इस तरह से, तो ए फॉर एम्पियर। ठीक है, चलेगा। तो ये और अच्छा इसका सिंबल भी है स्टूडेंट्स, प्लस माइनस ए। ठीक है, तो this is the symbol of ammeter. ठीक है, ठीक है, चलेगा, आगे बढ़ते हैं हम लोग। ठीक है, Electric Potential. अच्छा, पोटेंशियल का मतलब क्या होता है? देखिए Electricity में जितनी भी चीज़ें हैं, ठीक है, बहुत बेसिक से आपको बताया, तो पूरे ध्यान से जो है उसको समझना है। तो Electric Potential क्या है? पोटेंशियल का मतलब क्या होता है student? Ability to do work, है ना, कार्य करने की क्षमता को ही हम लोग जो है Electric Potential कहते हैं। तो Electric Potential क्या होगा? तो Electric Potential होगा जब कोई भी चार्ज किसी एक जगह से दूसरी जगह मूव करेगा तो जितना वर्क डन आपको करना पड़ेगा, that is your Electric Potential. अब किस तरह से उसको वर्क कराएंगे वो देखिए एक बार। ठीक है, यहाँ पे मैंने समझाने के लिए यहाँ पे मान लीजिए कोई एक चार्ज है। ठीक है, अब इस चार्ज के अराउंड क्या होगा, इसका जो है कुछ रीजन या स्पेस होगा जहाँ पे जो है इलेक्ट्रिक फील्ड जनरेट करेगा। तो इलेक्ट्रिक फील्ड वो रीजन होता है चार्ज के अराउंड जिसमें वो जो है किसी दूसरे चार्ज को, ठीक है, अपनी तरफ एक्वायर कर सकता है, खींच सकता है या उसको रिपेल कर सकता है। तो इसकी इलेक्ट्रिक फील्ड में जब हम एक यूनिट का चार्ज लेके आएंगे किसी इन्फिनाइट पॉइंट से यहाँ तक, तो जो वर्क डन हमें करना पड़ेगा that is called Electric Potential. मान लीजिए Electric Potential at B find कर रहे हैं, Electric Potential एट ए, तो डिफरेंट डिफरेंट पॉइंट पे Electric Potential की वैल्यू अलग-अलग होगी। तो मैंने क्या किया, इन्फिनाइट पॉइंट लिया, इन्फिनाइट पॉइंट से 1 कूलम का चार्ज लिया, इसको जो है किसी इलेक्ट्रिक फील्ड में, ठीक है, लेके गया, तो वो जो वर्क डन मैं करूंगा वही क्या होगा, Electric Potential. तो देखिए डेफिनेशन भी कुछ वैसी है। ठीक है, तो Electric Potential at a point in electric field is said to be work done in moving a charge from infinite to that point. ठीक है, जो वर्क डन आपने किया किसी भी चार्ज को मूव कराने में इन्फिनाइट से किसी पॉइंट तक, उसी को हम लोग कहेंगे Electric Potential. ठीक है, दोबारा बताऊं, Electric potential at a point in electric field is said to be work done in moving a charge from infinite to that point. ठीक है, इसी तरीके से दूसरी डेफिनेशन भी आप बना सकते हैं इसकी, the work done in bringing a one coulomb charge from infinite to a point in region of electric field is called electric potential. ठीक है, तो जो वर्क डन आप करेंगे एक यूनिट चार्ज को इन्फिनाइट से किसी रीजन में लेके आने में, वही आपका Electric Potential होगा। तो इसका फॉर्मूला देखिए, V is equal to V for potential, ठीक है, P नहीं है V है ना, पोटेंशियल के लिए हम लोग V लिखेंगे, V is equal to work done per unit charge. ठीक है, work done per unit charge. तो देखिए ये भी एक स्केलर क्वांटिटी होगा स्टूडेंट, इसका यूनिट अभी हम लोग पढ़ेंगे, वर्क की यूनिट जूल, चार्ज की यूनिट कूलम, तो जूल पर कूलम, इसको हम लोग सिंपली कहेंगे वोल्ट। तो S I unit of electric potential is volt. ठीक है, चलिएगा इसी तरीके से हमें पढ़ना है Electric Potential डिफरेंस। अब देखिए अभी हमने पढ़ा Electric Potential, Electric Potential क्या था, किसी भी चार्ज के अराउंड हम लोगों को वर्क डन करना पड़ा कोई एक यूनिट चार्ज इन्फिनाइट से किसी पॉइंट पे लेके आने में। बट अगर मैं इसी चार्ज को किन्हीं दो पॉइंट के ओनली बीच में कहीं लेके जाता या लेके आता तो वहां पे क्या होता, Electric Potential डिफरेंस जनरेट होता। ठीक है, तो Electric Potential डिफरेंस क्या है, the potential difference between two points in electric field is defined as the amount of work done in moving a unit charge from one point to another, है ना। तो Electric Potential डिफरेंस दो पॉइंट के बीच में वो इलेक्ट, किसी इलेक्ट्रिक फील्ड में वो अमाउंट ऑफ वर्क डन है जब किसी यूनिट चार्ज को एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट में लेके आने में जो हमें वर्क डन करना पड़ रहा है वही आपका Electric Potential डिफरेंस। जैसे इस केस में ए और बी के बीच में लेके आया मैं क्यू को, तो V delta V, delta V means work done, change in potential, delta मतलब change in potential, V B minus V A. मान लीजिए बी पे पोटेंशियल हाई है, ए पे पोटेंशियल लो है, तो हमेशा हाई पोटेंशियल से लो पोटेंशियल जो है आपका, ठीक है, चार्ज हमेशा मूव करेगा, हाई से हमेशा लो पोटेंशियल की तरफ आपका जो है चार्ज मूव करेगा। जैसे यहाँ पे यहाँ से इस तरफ आपका मूवमेंट होगा चार्ज का, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए बी से ए की तरफ ही मूवमेंट होगा, high potential to low potential. तो V B minus V A, W upon Q, तो वन वोल्ट को डिफाइन करेंगे वन जूल वन कूलम, तो one volt is equal to one joule one coulomb students, ठीक है। चलिएगा, तो इस तरह से हम जो है इसको डिफाइन कर सकते हैं। इसी तरीके से देखिए स्मॉलर यूनिट्स हम लिख सकते हैं Electric Potential की, one milli volt ten to the power minus three volt, milli मतलब ten to the power minus three volt, one micro volt, micro मतलब ten to the power minus six volt, याद कीजिए माइक्रोस्कोप वगैरह में बताया था, सेल चैप्टर में पढ़ाया था नाइन्थ क्लास में, तो ten to the power minus six volt. Large unit में kilo volt ten to the power three volt, ठीक है, mega volt ten to the power six volt. ये कुछ लार्जर यूनिट्स हैं आपकी Electric Potential की स्टूडेंट, ठीक है। अच्छा, Electric Potential का मेजरमेंट जो है किन्हीं दो पॉइंट में करना हो तो हम किसके थ्रू करते हैं, वोल्ट मीटर के थ्रू करते हैं। वोल्ट मीटर में हमेशा याद रखना आपको हाई रेजिस्टेंस होना चाहिए और ये हमेशा जो है पैरेलल में कनेक्ट किया जाता है स्टूडेंट, है ना। अब आप कहोगे सर इसमें हाई रेजिस्टेंस की जरूरत क्यों है, क्योंकि हमें जो है पोटेंशियल फाइंड करना है, तो पोटेंशियल फाइंड करने के लिए सारा करंट वोल्ट मीटर में से पास करने की जरूरत नहीं है, सिर्फ उतना ही करंट पास करना है जो किन्हीं दो पॉइंट के बीच में से हम लोग उसको कैरी कर सकते हैं। तो हमेशा इसको जो है पैरेलल में ऐड करेंगे और इसका हाई रेजिस्टेंस होगा। यहाँ आपको एक डायग्राम के थ्रू, ठीक है, समझाया हुआ है आपको वोल्ट मीटर स्टूडेंट, ठीक है। तो आज की क्लास में देखिए मैंने इतना आपको बता दिया है, बाकी हम लोग एक बार इसको जो है अपने नोट्स में से और देख लेते हैं, अगर कुछ भी एक्स्ट्रा पॉइंट्स होंगे तो वहाँ से भी हम इसको कवर कर सकते हैं स्टूडेंट्स, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे समझाया हुआ आपको Electric Current क्या होता है, उसका S I Unit एम्पियर अभी बताया मैंने आपको, ठीक है। फिर बताया ये क्या होता है, ठीक है, it is the rate of flow of electric charges, ठीक है। मैथमेटिकली आई बराबर क्यू बाई टी, जहाँ पे क्यू क्या है, net charge, net flow cross, cross section of conductor अभी बत-, बताया। एक्सपेरिमेंटली क्या है, एमीटर से मेजर करेंगे, ठीक है। How it is connected, always in series में कनेक्ट किया जाएगा, ठीक है। What is circuit, अभी सर्किट मैंने नहीं पढ़ा है, सर्किट मैं नेक्स्ट क्लास में पढ़ाऊंगा स्टूडेंट, बट आउटलाइन आप लोग देख सकते हो, ठीक है। यहाँ से इसकी आउटलाइन आप देख सकते हो। इसी तरीके से चार्ज के बारे में मैंने बताया, ठीक है, सेम ही चीज़ आपको बताई हुई है। कूलम, ठीक है, S I Unit of charge बताया मैंने। यहाँ पे क्वांटाइजेशन ऑफ चार्ज में बताया हुआ है आपको क्यू बराबर एन ई। और यहाँ पे देखिएगा करंट के बारे में भी आपको बताया, rate of flow of charge is called, ठीक है, करंट। यहाँ पे देखिएगा, ठीक है, S I Unit of current ampere, current 1 ampere 1 coulomb per second, milli ampere ten to power minus three ampere, micro ampere ten to power minus six ampere. Measure by ammeter अभी बताया, साइन मैंने अभी बस समझाया। एमीटर में लो रेजिस्टेंस होता है, सीरीज में कनेक्ट किया जाता है, ठीक है, ये भी पूरा अभी समझाया। डायरेक्शन ऑफ, देखिए ये पॉइंट थोड़ा इंपॉर्टेंट है, इसको समझ लीजिए। Direction of current is taken opposite to flow of electron as electron were not known at the time when the phenomenon of the electricity was discovered first. देखिए डायरेक्शन ऑफ करंट जो है हम हमेशा direction of flow of electron के अपोजिट ही कंसिडर करेंगे, क्योंकि जिस समय Electricity का डिस्कवरी हुई थी हम लोग ये मानते थे कि जो करंट फ्लो करता है वो पॉजिटिव टू नेगेटिव ही फ्लो करता है, एक्चुअली में भी ऐसे ही फ्लो करता है, बट डायरेक्शन ऑफ करंट में तो इलेक्ट्रॉन मूव कर रहा है, लेकिन हम डायरेक्शन ऑफ इलेक्ट्रॉन नहीं कंसिडर करते हैं, हम क्या कंसिडर करते हैं, ठीक है, डायरेक्शन ऑफ करंट को ही पॉजिटिव टू नेगेटिव कंसिडर करते हैं, क्योंकि उस समय हमने जो है इस करंट का जो चार्ज है वो पॉजिटिव हमने माना था स्टूडेंट्स, ठीक है। तो एक बार दोबारा बताता हूँ इस पॉइंट को, एनसीईआरटी में भी गिवन है ये। देखिए the direction of current is taken opposite to flow of electron, electron के फ्लो के अपोजिट होगा, क्योंकि इलेक्ट्रॉन उस समय नहीं डिस्कवर किए गए थे जिसमें Electricity की डिस्कवरी हुई थी, मतलब हम उसके बारे में इतना नहीं जानते थे, तो हमने उसको सीधा पॉजिटिव चार्ज मान लिया था, ठीक है, चलेगा।
इसी तरीके से और आगे बढ़िए, ठीक है। ये देखिए पोटेंशियल डिफरेंस मैंने आपको अभी पूरा पढ़ाया है स्टूडेंट्स, ठीक है। इसी तरीके से पोटेंशियल डिफरेंस क्या है, work done to move a unit charge from one point to another. देखिए नोट्स अपने बनाते रहिएगा, ठीक है, नोट्स अपने जरूर बनाते रहिएगा, ठीक है। जो भी आपको अच्छे नोट्स लगते हैं उसको जो है जरूर अपने आप से बना के पूरा कीजिएगा, ठीक है। तो इसमें लिखा है वन वोल्ट क्या होता है, one one joule, when one joule of work is done in carrying one coulomb charge then potential difference is one volt. ये वन वोल्ट की डेफिनेशन पूछता है, ठीक है। बाकी सेम ही है सब, मैं आपको यहाँ तक पूरा बता चुका हूँ, देख लीजिएगा, ठीक है स्टूडेंट्स। चलिए तो देखिए एक छोटा सा टॉपिक हम लोग और पढ़ लेते हैं, फिर हम लोग जो है आज की क्लास जो है ओवर कर लेंगे, ठीक है। तो देखिए symbol of some commonly use component in a circuit. देखिए मान लीजिए कोई भी इलेक्ट्रिक सर्किट है, नेक्स्ट क्लास में मैं डेफिनेशन वगैरह बताऊंगा इसमें इलेक्ट्रिक सर्किट की, क्लोज और कंटिन्यूअस सर्किट जो होगा, ठीक है, उसकी डेफिनेशन वगैरह बताएंगे। तो देखिए मान लीजिए कोई भी सर्किट है, अब उस सर्किट में हम कुछ कंपोनेंट यूज़ कर रहे हैं, तो उस कंपोनेंट का नाम लिखने की जगह उसका कुछ सिंबल यूज़ कर लिया जाए तो वो कन्वीनियंट होगा। तो क्या क्या सिंबल है, देखिए इलेक्ट्रिक सेल, सिंगल सेल के लिए सिंबल होगा प्लस माइनस और ये टर्मिनल। बैटरी जिसमें बहुत सारे कनेक्शन ऑफ सेल होते हैं तो उसमें प्लस फिर माइनस फिर प्लस फिर माइनस फिर प्लस फिर माइनस स्टूडेंट। तो इस तरह से कॉम्बिनेशन ऑफ सेल इसमें होता है, ठीक है। इसी तरीके से आपका की अगर ओपन है तो इस तरह का सिंबल आएगा, की अगर क्लोज है तो इस तरह का सिंबल आएगा, ठीक है। ओपन की में करंट फ्लो नहीं करेगा, क्लोज की में करंट फ्लो करेगा, आगे पढ़ाएंगे। वायर कहीं पे ज्वाइंट है तो ये सिंबल शो कीजिए, ठीक है। वायर कहीं पे विदाउट ज्वाइनिंग क्रॉसिंग कर रहा है तो ये सिंबल शो कीजिए, ठीक है। इलेक्ट्रिक बल्ब का सिंबल ये शो कीजिए, हालांकि डायग्राम नहीं बनाना है, ये वाला उल्टा डब्लू वाला डायग्राम आपको जो है ये बनाना है आपको, ठीक है। इसी तरीके रेजिस्टेंस के लिए ये शो कीजिए, चेंजिंग रेजिस्टेंस या रियोस्टेट, ठीक है, इसके लिए या तो ये सिंबल यूज़ कीजिए फर्स्ट वन, या ऊपर से एरो ला के उसको दिखा दीजिए, ठीक है। इसी तरीके से एमीटर का भी सिंबल आप बना सकते हो स्टूडेंट्स, ठीक है। चलिएगा, तो बाकी नेक्स्ट क्लास में हम लोग इसको जो है स्टूडेंट कवर करेंगे। होपफुली आपको जो है, ठीक है, ये वीडियो समझ में आई होगी स्टूडेंट्स। अगर आपको ये पूरी वीडियो समझ में आई है प्लीज़ लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा स्टूडेंट। Thank you.